So hey guys, आगे फिर से एक fresh new video लेकर top 5 routers under 2000 रुपीज And guys, जैसे कि आप लोगों को पता है कि मैं हमेशा subscribers कमेंट के उपर वीडियो बनाता हूँ So today's video is commented by Monique Sazmal So without wasting time, let's get started So guys, अगर आपको भी किसी भी topic के उपर वीडियो चाहिए तो नीचे comment कर दो आपका वीडियो 101% जरूर बन जाएगा So दोस्तो number 5 में हमारे list में जो router आता है वो है TP-Link का AC750 इसमें आपको 2.4 GHz में 300 Mbps का And 5 GHz में 433 Mbps का dual band connection मिलता है And इसी के साथ इस router में आपको 3 antennas मिलेंगे इसमें आपको parental controls and guest mode available मिलेंगे जैसे कि अगर आपके घर में guest आये हुए है And उनको साथ जो है आपको जहें password share नहीं करना है तो वो सब जो भी features होते है वो इसमें आपको मिल जाएंगे तो वैसे ठीक ही है but इतना ही है कि आपको 5 GHz में 433 Mbps का speed मिलता है थोड़ा और ज्यादा होता तो अच्छा होता But इसकी price भी थोड़ी कम है 1699 इसकी price है And offers वगेरा में लोग है तो 1500 में भी आपको ये router मिल जाएगा easily So अगर इस router की overall performance देखा जाए तो ये router अच्छा ही है But आपको speed जो है थोड़ी कम मिलेगी So this router is come in my list number 5 So दोस्तो number 4 में आता है TP-Link Archer C50 And दोस्तो ये भी एक dual band router है But इसमें आपको 2.4 GHz में 300 Mbps And 5 GHz में जो है आपको 867 Mbps का speed मिलेगा जो की बहुत ही हाई है इसमें आपको VPN मिल जाएगा And guest mode, parental control, जो भी एक basic router में जो भी features होते वो सभी जो है आपको इस router में मिल जाएंगे And guys इसकी एक अच्छी बात ही है कि इसके एक dedicated app है जिससे आप इस router के कुछ changes वगरा करना हो कुछ modify करना हो ताप उस app से directly कर पाओगे And guys इस router में आपको 4 antennas मिलते हैं तो ये router बहुत ही अच्छा है And इसकी price भी जो है बाकी routers के मुकाबले थोरी जादा है मतलब 2000 के अंदर ही है इस router की price जो है वो 1800 रुपए है And दोस्तो number 3 में आता है Tenda का AC5 version 3 V3 ये वाला router जो है आपको सारे 1900 से लेकर के 2000 के बीच में आपको मिल जाएगी इसमें जो है आपको 2-3 चीज़े अच्छे मिलेगी इसमें आपको 4 एंटेनास देखने को मिलेंगे And speed की बात करूँ तो 5 GHz में आपको 867 Mbps का speed मिलेगा And guys इस router के लिए आपको जो है एक dedicated app देखने को मिल जाएगा तो आप उस app से जो है सारी चीज़े को control कर सकते हो And guys अगर आप बाकी चीज़े भी देखोगे तो नोटिस करोगे कि तीसरे नंबर का और चौते नंबर का जो router है वो बहुत ही similar है And हाँ guys सभी routers के checkout links जो है मैंने description में दे दिये है And अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को like and channel को subscribe जो है जरूर से अभी कर दीजे And guys दूसरे नंबर पर आता है Mercusis AC 1200 AC 12G पता नहीं इतना complex name क्यों रखता है चलो कोई नहीं And हाँ guys इसमें जो है gigabit sports आते हैं इसमें 2.4 GHz में 300 Mbps And 5 GHz में 867 Mbps का speed मिलता है App control है इस router के अंदर भी तो आप app यूज़ कर सकते हो But हाँ guys इसकी price जो है ये 2000 से 2200 के अंदर तक जा सकती है तो अगर आप sale वगरा में लेते हो तो 2000 या उससे भी कम range में आप ये purchase कर सकते हो And हाँ guys एक बात पता ना भूल गया कि इसमें जो है आपको 3 Gbps ports मिलते है So दोस्तों नंबर वन में जो router आता है वो है D-Link DIR 825 So अगर देखा जाए तो आज के price list में मतलब अंडर 2000 में आज के जो भी गॉफ 5 Gbps लाउटर्स थे इसमें से ये routing सबसे best हो इसमें आपको सारे features देखने को मिल जाएंगे And इसका link जो है description में दिया हुआ है आप उन से click करके check out कर सकते हो And guys इस router की price भी जो है ये 2000 के नीचे है मतलब 1999 इसकी price है So I hope guys आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो थोड़ी से भी informative हुई हो अगर वीडियो थोड़ी से भी helpful हुई हो तो वीडियो को like and channel को subscribe कर दीजे क्योंकि हम हमेशा ही all time subscribers कमेंट के उपर वीडियो बनाते हैं और बनाते रहेंगे सिर्फ आप नीचे कमेंट कर दीजिए कि आपको किस topic के उपर top 5 या top 3 या top 10 वीडियो चाहिए आपका वीडियो भी 101% जरूर बन जाएगा बट हाँ obviously आपको bill notification हिट करना होगा नहीं तो आपको पता कैसे चलेगा कि आपका वीडियो बना है या नहीं बाद में आप सोचो कि भाई बेकार में कमेंट किया वीडियो ही नहीं बनाया सो obviously bill notification को हिट कर दो तब तक के लिए मिलते नेक्स्ट वीडियो में जो वीडियो होगी आपके कमेंट के उपर थैंक्स फॉर वाचिंग बाई बाई